तो को पता होगा जो Zontes है जो basically एक Chinese company है उसने हाली में Indian market में अपनी कुछ bikes को launch किया है जो कि है Zontes 350R, Zontes 350T, Zontes 350X और Zontes GK350 जेने इंडिया में काफी पसंद किया जा रहा है इनकी killer looks और first in segment features की वज़े से तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Zontes GK350 के detail review के बारे में जानेंगे इसकी pricing क्या है, इसकी features क्या है, इस bike की power कैसी है, इस bike की performance कैसी देखने को मिलती है तो भीना कोई time waste की है, let's get started इस bike में हम लोगो 348cc का liquid cooled single cylinder engine देखने को मिल जाता है, जो आता है six speed manual transmission के साथ जो power produce करता है 38.2bhp और 32.8 newton meters का torque जो मेरे हिसाब से काफी सही है और इसलिए इस bike की top speed 145 km per hour की है बात करते हैं इसकी कुछ और specifications के बारे में तो front में हम लोगो upside down folks देखने को मिल जाते हैं वही rear में हम लोगो mono shock absorber देखने को मिल जाते हैं इस bike में हम लोगो dual disc with dual channel भी इसको देखने को मिल जाता है बात करें इसके disc size की तो front में हम लोगो 320 mm की disc देखने को मिल जाती है वही rear में हम लोगो 265 mm की disc देखने को मिल जाती है लेकिन एक must feature जो इस बाइक में नुरूंटीस होता है वो इसका exhaust जो full MV अगुस्टा वाली feel देता है साइड में आप देख सकते हैं बात करें लाइटिंग की तो इस बाइक में all LED setup देखने को मिलता है चाहिए आप headlight देखें टेल लाइट देखें इंडिकेटर देखें और लेडी है तो इस बाइक को यालो जोन वाली चिंता करने की आपकी ज़रूरत नहीं है इस बाइक में 17 लीटर की massive fuel tank capacity देखने को मिलती है तो मतलब एक बार fuel tank करा हो और आराम से गूमो क्योंकि इस बाइक की mileage है 30 km per liter इस बाइक का जो weight है वो 188 kg का है और इस बाइक की जो spoke wheels देखने को मिलते हैं alloy wheels नहीं मिलते हैं जो मुझे personally काफी disappointing लगे लेकिन क्योंकि एक cruiser bike है तो उतना कुछ फर्क नहीं पढ़ने वाला है इस bike में हम लोगो digital speedometer देखने को मिल जाता है लेकिन कोई भी connectivity देखने को नहीं मिलती है बात कर इसके tires के तो front में हम लोग 120 section के tire द orange और black gold ऐसे black gold सुनने से कुछ और भी याद आता है sorry मैं जाक कर रहा था जो main point है इस बात का वह इसकी pricing तो बात करते हैं इसकी pricing के बारे में तो इस बारे में तो इस बारे की जो एक showroom प्राइज है वो 3,47,000 रूपीज है और जो on-road प्राइज है वो 3,90,000 रूपीज है जो अगली वीडियो में